आज के टाइम में अगर आपके पास शॉप्स हैं या आपका कोई बिजनेस है तो आपके पास ऑप्शन होना चाहिए कि आपके जो भी कस्टमर्स हैं वो आपको डिजिटली पेमेंट कर सकें, या Phonepe करें या गूगल पे करें या अमेज़ॉन पे करें या वैलेट के माध्यम से आपको पेमेंट कर सकें। ये ऑप्शन आपके पास होना चाहिए। तो मैं आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप पाँच मिनट के अंदर कैसे Phonepe का मर्चेंट अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, वो भी पाँच मिनट के अंदर। और कोई कोई भी कस्टमर्स आपको पेमेंट करेगा तो आप फ्री में उस पेमेंट को एक्सेप्ट करेंगे बिना किसी का बिना किसी चार्जेस के। तो चलिए आज का वीडियो बहुत कमाल का होने वाला है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना, प्ले स्टोर में चले जाना। प्ले स्टोर में जा करके और इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। बिजनेस, ये देखिए Phonepe For Business है, Phonepe business का एप्लीकेशन है, इसको डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन करना कि कैसे इसको रजिस्ट्रेशन करेंगे, यानी Phonepe में आपको Phonepe business अकाउंट बनाना है तो कैसे बनाएंगे। जिस भी मोबाइल नंबर से आप बिजनेस अकाउंट बनाना चाहते हैं तो वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे पुटअप कर लेना। तो मैं यहाँ पे पुटअप कर लेता हूँ। देखिए जैसे मोबाइल नंबर आपको डाल देना, डालने के बाद यहाँ पे वेरीफाई का बटन है, वेरीफाई वाले पे क्लिक कर लेना। फाइनली हमने ओटीपी डाल दिया। ओटीपी डालने के बाद आपको यहाँ से आपको गेट स्टार्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे जो भी प्रोसेस होगा एक एक करके मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले गेट स्टार्ट पे क्लिक करेंगे आप, सिंपली सी आपको नेक्स्ट नेक्स्ट कर लेना है, यहाँ पे डन कर लेना है। अब देखिए यहाँ पे आपको यहाँ पे फिर आपको गेट स्टार्ट का ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ पे सिंपली सी क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बिजनेस का नाम देना है, यानी आपका कौन सा बिजनेस है, आपका कोई बिजनेस है, चाहे कोई दुकान है, चाहे जो भी आपका यहाँ पे सारा प्रोसेस आपको फिल कर लेना है। तो सपोज that मेरा जो भी बिजनेस है आप यहाँ पे डाल सकते हैं, आपका क्या बिजनेस है। आप पाँच से दस मिनट के अंदर आप कहीं पे कोई के वाई सी वगैरह कुछ नहीं करना है, आप डायरेक्टली जा करके अमेजोन का बिजनेस अकाउंट बना सकते हैं और किसी भी वॉलेट से या चाहे बैंक से चाहे यूपीआई से आप ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, पैसा रिसीव कर सकते हैं किसी भी अपने कस्टमर से। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे बैंक अकाउंट अपना नेम डालना है बिजनेस का। डालने के बाद आप कोई भी बिजनेस का नाम डाल सकते हैं। आपको अगर पैसा रिसीव करते हैं, अगर आपकी दुकान है, शॉप है, तो अपने दुकान का नाम डाल लीजिएगा। यहाँ पे बिजनेस का कैटेगरी आपको टाइप कर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से आपके किस टाइप के आपके आपका कैटेगरी है, तो यहाँ पे जो भी आपका कैटेगरी होगा आपको सेलेक्ट कर लेना। अदर्स पे मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब बिजनेस लोगो अगर लगाना चाहते हैं, अगर आपका बिजनेस लोगो हो तो यहाँ पे लगा सकते हैं, नहीं भी लगाना चाहेंगे तो नहीं भी लगा सकते हैं, ठीक है। बिजनेस लोगो में आप अपना फ़ोटो वगैरह लगा सकते हैं, या अपने दुकान का शॉप वगैरह का फ़ोटो खींच करके यहाँ पे लगा सकते हैं। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ और कंटिन्यू करता हूँ। ये जो आपका दुकान है, आपका जो शॉप है, उसका एड्रेस लोकेशन एक कैच करेगा, सर्च करेगा, जो भी आपका एड्रेस लोकेशन रहेगा यहाँ पे वो कैच कर लेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लोकेशन आप कैच कर ला। यहाँ पे आपको यहाँ पे अपना एड्रेस भी डाल देना है, जो आपका दुकान का एड्रेस है, तो मैं आपका एड्रेस डाल देता हूँ। आपका जो भी आपका एड्रेस है आपको क्या करना, फिलअप कर लेना। फिलअप करने के बाद आपका कंटिन्यू का बटन है, कंटिन्यू वाले पे क्लिक कर देंगे। देखिए कुछ टाइम लगता है आपको, क्या कंग्रेचुलेसन, आपका Star sg tech के नाम से आपका बिजनेस अकाउंट क्रिएट हो गया। आप यहाँ पे करेंगे एक्सेप्ट पेमेंट नाउ पे क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन आपको मिलेगा कि आप पैसा जो एक्सेप्ट करेंगे वो किस माध्यम से करेंगे। तो आपको दोनों ऑप्शन देखिए, भीम यूपीआई होता है, भीम यूपीआई और वॉलेट से, यानी Phonepe के वॉलेट से कोई बंदा, कोई कस्टमर आपका है जो पेमेंट करता है तो वो भी एक्सेप्ट होगा, और या यूपीआई से, भीम यूपीआई, कोई भी यूपीआई से अगर वो ट्रांजेक्शन करता है तो आपको आपके पास पैसा रिसीव हो। और इसका चार्जेज एक रुपये, कोई एक रुपये का चार्जेज नहीं लगा। अगर वॉलेट से कोई भी बंदा आपको पेमेंट करेगा तो एक रुपये का आपको चार्जेज नहीं लगा, जितना पेमेंट वो करेगा आपको उतना पेमेंट आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ से करने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करने के बाद आप किस बैंक में आप पैसा रिसीव करना चाहते हैं वो सारे बैंक का डिटेल आपको डाल देना। तो मैं बैंक का डिटेल डालता हूँ। यहाँ पे बैंक बैंक का नाम, री इंटर आईएफएससी कोड और बैंक का टाइप है, सेविंग अकाउंट है, करेंट अकाउंट है। यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है, सेविंग है या करेंट है। तो जो भी आपका अकाउंट होगा, सेविंग होगा तो सेविंग पर क्लिक करिएगा, करेंट होगा तो करेंट पे क्लिक कर लीजिएगा और सारा डिटेल यहाँ पे डाल देना आपको। तो मैं डाल देता हूँ यहाँ पे। देखिए आपका जो अकाउंट था वो वेरीफाई हो चुका है। आप क्या करेंगे यहाँ पे एक्सेप्ट अनलिमिटेड पेमेंट, यहाँ पे आप जब आप वेरीफाई होता है तो आपके अकाउंट में एक रुपये क्रेडिट होता है। देखिए मेरे अकाउंट में एक रुपये क्रेडिट भी हो चुका है, मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। ये देखिए आपके अकाउंट में एक रुपये क्रेडिट भी होता है। जब आपका बैंक अकाउंट वेरीफाई होता है तो आपके बैंक अकाउंट में एक रुपये क्रेडिट भी होगा। तो ये चीज़ें हैं, जब जैसे बैंक वेरीफाई होगा तो आपके अकाउंट में एक रुपये का क्रेडिट भी आता है। अब यहाँ पे एक्सेप्ट अनलिमिटेड पेमेंट को आपको क्या करना है, इसको भी वेरीफाई करना है, तो इस पर आपको सिंपली सी क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको चूज करना है कि आप क्या है, आपका जो आप जो ये देखिए जो बिजनेस है आपका किस टाइप का है, इंडिविजुअल है, सॉल्व है, पार्टनरशिप है, लिमिटेड है, कंपनी है, कैसा आपका बिजनेस है। तो आप इंडिविजुअल अगर पैन कार्ड लगाना चाहते हैं, अगर पैन कार्ड यहाँ पे देखिए वेरीफाई करने के लिए एक पैन कार्ड की ज़रूरत होती है और आपका एज 18 साल का होगा तभी आप इसको वेरीफाई कर पाएंगे। तो आपको क्या करना है, सिंपली सी आप अपने इसमें से इंडिविजुअल हैं तो अगर आप इंडिविजुअल हैं तो इंडिविजुअल पे क्लिक करिएगा और कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन आपको मिलता है, या तो आप ये वेरिफिकेशन आप या तो ये जीएसटी नंबर से कर लीजिए या पैन कार्ड से कर लीजिए। तो मेरे पास जीएसटी नंबर नहीं है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे पैन कार्ड वाले पे सेलेक्ट कर लूँगा और आपको यहाँ पे अपना पैन कार्ड नंबर डाल देना है। यानी एक लाख रुपये आप पर मंथ आप एक्सेप्ट कर सकते हैं अपने कस्टमर से। देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, पैन कार्ड नंबर डाल दिया। डालने के बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई वेरीफाई का बटन है, वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक कर लेना। ये देखिए आपका वेरीफाई होगा, congratulation your you your verification is completed. यहाँ पे आपको मैसेज भी आ जाता है कि आपका PhonePe वॉलेट आपने क्या कर लिया, क्रिएट कर लिया। यानी आप पाँच मिनट के अंदर जा कर के आप क्या कर सकते हैं, आप अपना बैंक अपना Phonepe business account create कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए कंग्रेचुलेसन आ गया, यहाँ पे डन वाले बटन पे आपको क्लिक कर लेना है। अब मैं आपको बता दे रहा हूँ, देखिए यहाँ पे आप यहाँ पे जा कर के बैंक का स्टेटमेंट वगैरह आपने कितना अमाउंट लिया, क्या लिया, यहाँ पे सारा देख सकते हैं। मैं यहाँ पे आप क्या करना है, आपको प्रोफाइल सेक्शन में क्लिक कर लेना है। यहाँ पे बिजनेस का डिटेल वगैरह आप देखना चाहते हैं तो बिजनेस का डिटेल वगैरह देखना चाहते हैं, किस नाम से बिजनेस है, क्या है, कुछ मॉडिफाई करना चाहते हैं तो आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं। ये सारा सीन है। इसके बाद मैं यहाँ से बैक कर लेता हूँ और यहाँ पे देखिएगा manage your manage your Q R code पे क्लिक करेंगे तो जो आपका क्यू आर कोड होगा यहाँ पे शो होगा। मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे व्यू क्यू आर कोड पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये क्यू आर कोड है। क्या करना है, इसको सिंपली सी आपको यहाँ से देखिएगा पीडीएफ डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद इसको प्रिंट करा करके आप अपने दुकान के सामने लगा सकते हैं और यहाँ से पेमेंट आप अपने कस्टमर्स को पेमेंट ले सकते हैं, एक्सेप्ट कर सकते हैं। ये सारा है क्यूआर कोड। यहाँ पर डाउनलोड का बटन है, डाउनलोड पर क्लिक करेंगे ये डाउनलोड हो जाएगा। कुछ टाइम लगता है ये डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे पीडीएफ में मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए आपका पीडीएफ ऐसे खुल जाता है और ये ऐसा आपका क्यूआर कोड होता है। इसको आप डाउनलोड करके इसको प्रिंट करके आप अपने दुकान के सामने लगा सकते हैं। तो चलिए मैं इसको बैक कर देता हूँ और आगे थोड़ा सा मैं आपको प्रोसेस दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे और क्या है, यहाँ पे देखिए आप manage bank, manage bank account यहाँ पे क्लिक कर लीजिए। जो आपने बैंक ऐड किया वो बैंक है कि नहीं आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपका यहाँ पे सारा डिटेल दिखाएगा। ये बैंक अकाउंट है, उसका आईएफएससी कोड है, यानी जो भी आपके कस्टमर जो भी आपको पेमेंट भेजेंगे तो वो आपके इसी बैंक अकाउंट में क्रेडिट होगा। ठीक है, आगे मैं बढ़ता हूँ, बैक कर लेता हूँ। बाकी ये सारा चीज़ है, बाकी सेटिंग वगैरह है, कुछ करना है तो आप कर सकते हैं। यहाँ पे आप स्कोर वगैरह आप चेक कर सकते हैं, आपका कितना क्रेडिट स्कोर है। यहाँ पे स्कोर वगैरह चेक भी करने का ऑप्शन है। ये सारा चीज़ें। और एक चीज़ यहाँ पे आपको बता देता हूँ, जो भी आपके कस्टमर आपको जो भी पेमेंट देंगे तो यहाँ पे रिसेंट पेमेंट का ऑप्शन होगा। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, जितना भी पेमेंट है आप व्यू ऑल पे क्लिक करेंगे तो जितना भी पेमेंट आपको मिला रहेगा यहाँ पे सारा दिखाएगा। यहाँ पे ट्रांजैक्शन दिखाएगा और सेटलमेंट का अगर दिखना होता कि मतलब आज एक दिन सेटलमेंट करेंगे, नेक्स्ट डे आपका सेटलमेंट सुबह में मॉर्निंग में हो जाता है, तो सेटलमेंट वाले पे क्लिक करके देखेंगे तो जो भी आपका सेटलमेंट रहेगा यहाँ पे शो करेगा। आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।